जमुई लोकसभा से एलजेपी रामविलास की टिकट पर अरुण भारती को उम्मीदवार बनाया गया है, जहां raftaar media की तरफ से जब उनसे सवाल पूछा गया कि पहले चरण के प्रचार के लिए देश के पीएम नरेंद्र मोदी आपके लिए चुनावी शंखनाद करने जा रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि मेरे लिए सौभाग्य की बात है कि प्रधानमंत्री मेरे क्षेत्र में आ रहे हैं। वहीं राजद प्रत्याशी अर्चना रविदास के बाहरी बनाम स्थानीय लड़ाई पर कहा कि दस साल से चिराग पासवान यहां की सेवा कर रहे हैं और अब हम करेंगे तो फिर हम बाहरी कैसे हुए।
हमारे साथ बातचीत करने के लिए एनडीए के प्रत्याशी हैं, लोजपा रामविलास के पार्टी से हैं अरुण भारती जी, जो 10 साल चिराग पासवान जमुई लोकसभा जो उनकी कर्मभूमि है, वो पहले यहाँ से चुनाव लड़ा करते थे, अब वो अपने पिता के कर्मभूमि हाजीपुर गए हैं, अब अपनी कर्मभूमि अपने जीजाजी को दे दिया। और लोकसभा का चुनाव को लेकर नरेंद्र मोदी की जो रैली होनी है, प्रथम चरण का रैली होना है, वो बिहार में जमुई से शुरुआत हो रहा है। इसको आप किस रूप में देखते हैं अरुण जी? सबसे पहले तो आपको लोकसभा Raftaar Media की ओर से धन्यवाद कि आप चुनाव मैदान में आए, नामांकन कराए।
सबसे पहले मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगा, आप वक्त निकाल कर बात करने के लिए आए हैं और इसके लिए आपका बहुत बहुत साधुवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। देखिए, प्रधानमंत्री जी बिहार में चुनाव की रणभेरी जमुई से फूंक रहे हैं, ये मेरे लिए बहुत सौभाग्य की बात है। हम और उनके आशीर्वाद से हम लोग हम लोग बिहार में 40 की 40 सीटें जीतेंगे, उनकी झोली में डालेंगे और 400 पार के लक्ष्य को पूरा करेंगे।
आप कह रहे हैं 400 का लक्ष्य पार करेंगे, झोली में डालेंगे 40 के 40 सीट। यहाँ जो राजद के प्रत्याशी हैं, महागठबंधन समर्पित प्रत्याशी है अर्चना रविदास, तो स्थानीय बनाम बाहरी का लोगों में बोल रही है कि स्थानीय को चुनिए, बाहरी को बाहर कीजिए।
देखिए, हमारी प्रतिद्वंदी अपने नॉमिनेशन के पहले भाषण में ही जमुई लोकसभा के निवासियों को, मतदाताओं को धन्यवाद करने के बजाय मुंगेर लोकसभा के निवासियों को, वहाँ के मतदाताओं को धन्यवाद कर रही थी। पहली बात तो ये रही। दूसरी बात ये रही कि मैं बिहार का बेटा हूँ। अगर मैं बिहार का बेटा हूँ तो मैं जमुई का भी बेटा हूँ। जो मुझसे ये सवाल पूछ रहे हैं बाहरी और भीतरी का, पहले वो अपनी पहचान को जाहिर करें कि वो अर्चना कुमारी हैं, अर्चना भारती हैं, अर्चना रविदास हैं, अर्चना विद्यार्थी हैं या फिर अर्चना यादव हैं। उनको पहले ये साफ करना चाहिए।
जिस तरह से 10 साल का कार्यकाल रहा आपके साले चिराग पासवान का, अब उनको वो भावुक क्षण था, 10 साल का कार्यकाल उनकी यह कर्मभूमि और पिता की कर्मभूमि को चुनना और आपको फिर हाजीपुर से जमुई लोकसभा का प्रत्याशी बनाना, तो भावुक क्षण होगा आपके लिए भी और चिराग जी के लिए भी। इसमें कैसा लग रहा होगा?
देखिए, 2014 में जब चिराग पासवान जी पहली बार बार यहाँ चुनाव लड़ने आए थे, उस वक्त हमारे अभिभावक स्वर्गीय रामविलास पासवान जी ने ये कहा था कि अगर चिराग यहाँ से आप, जमुई की लोकसभा की जनता अगर चिराग को यहाँ से आशीर्वाद देती है तो जमुई को एक नहीं दो दो सांसद मिलेंगे। और चिराग जी ने यहाँ पे दो दो सांसदों वाला विकास करके दिखाया है। हमारे अभिभावक के नहीं रहने के बाद वह रामविलास पासवान जी ने जमुई को नौ बार लोकसभा में रिप्रेजेंट किया है। तो आप समझ सकते हैं कि किस तरह का जुड़ाव हाजीपुर की जनता का रहा होगा रामविलास पासवान जी के साथ। उनके निधन के बाद हमारे सर से उनका साया तो उठा ही, एक बेटे से उनका पिता पिता तो छिन ही गया, लेकिन एक हाजीपुर की जनता से उनका बेटा भी छिन गया। ऐसे में जो हाजीपुर की जनता थी, उन्होंने अपनी सारी आस, सारी उम्मीदें चिराग पासवान जी से लगाई। चिराग पासवान जी के ऊपर हाजीपुर की जनता और बिहार की जनता जब उनके लिए बहुत ही विपत्ति भरा समय था, तब उन्होंने बहुत आशीर्वाद दिया था और बिहार की जनता के साथ मिल करके इन दोनों क्षेत्रों ने उनको बेटा से नेता बनाया था। ऐसे में चिराग पासवान जी के लिए ये द्वंद्व, ये बहुत ही डिफ़िकल्ट समय था। उन ये डिसाइड करना कि मैं कहाँ से चुनाव लड़ूं। जहाँ वो जमुई में ये बोल करके आए थे कि मैं बेटा बन के आया हूँ, मैं बुज़ुर्ग बन के जाऊँगा, वहीं हाजीपुर की जनता के प्रति जो उनके पिता की जिम्मेदारियाँ थी उन्हें भी पूरा करना था, अपनी विरासत को संभालना था। ऐसे में उन्होंने एक ऐसा निर्णय लिया जहाँ पे उन्होंने ये कहा कि मैं पिता की विरासत को संभालूंगा, उनकी जिम्मेदारियों को निभाऊंगा, उनके पूरे अधूरे कार्यों को मैं पूरा करूंगा, लेकिन मेरे परिवार का ही कोई सदस्य जो उस तरह का जुड़ाव जहाँ जमुई की जनता से महसूस कर सके, उसको उन्होंने यहाँ से लड़ाया, ताकि उनका जुड़ाव हाजीपुर की जनता के साथ तो हो ही, साथ ही जमुई की जनता के साथ भी हो।
आपकी प्राथमिकता क्या होगी? दस साल आपके साले चिराग पासवान इस क्षेत्र में रहे, अब उनकी विकास कार्यों को आगे आप बढ़ाएंगे, लोगों में उम्मीद जगा पाएंगे कि हम उसको आगे बढ़ा पाएंगे?
देखिए, जब से जमुई जिला बना है तब से 25 के 25 सालों बाद तक विकास की जो रफ्तार यहाँ आनी चाहिए थी कभी आई नहीं। चिराग पासवान जी जब से यहाँ पे सांसद बने और जैसा कि हमारे अभिभावक श्री स्वर्गीय रामविलास पासवान जी ने कहा था, चिराग जी ने यहाँ दो दो सांसदों का विकास कर विकास कार्य किया। चाहे झाझा में केंद्रीय विद्यालय देना हो जो पहली बार इस लोकसभा में हुआ, चाहे मेडिकल कॉलेज देना हो जो कि बिहार को सिर्फ चार मिले थे जिसमें से वो एक यहाँ लाने में सफल हो सकें, चाहे गाँव को बिजली से जोड़ना हो, चाहे गाँव को सड़कों से जोड़ना हो, चाहे चकाई से झाझा का तीन हज़ार करोड़ का रेलवे का परियोजना हो, चाहे एफ सी आई का ऑफिस खुलना हो या पासपोर्ट का ऑफिस खुलना हो, ये सारे कार्यों को उन्होंने अपने दस साल के कार्यकाल में पूरा किया। इसीलिए उनके द्वारा की गई प्रगति के कार्यों को भारत की नीति आयोग ने भी रिकग्नाइज़ किया और जमुई को विकास के रफ्तार में पहले स्थान पे जगह दी। मेरी भी प्राथमिकता यही होगी कि पहले, सबसे पहले जो चिराग जी के द्वारा जो अधूरे कार्य पूरे पड़े हुए हैं, जो अधूरे कार्य पड़े हुए हैं, जैसे कि मेडिकल कॉलेज का काम कार्य अभी भी प्रगति पे है, उसको पूरा कराया जाए। बहुत सारे गांव अभी भी हैं जो सड़कों से, बिजली से नहीं जुड़ पाए हैं, उनको जोड़ जोड़ा जाए। पानी की समस्या है, उनको पूरा किया जाए। उसके बाद हमारी दूसरी प्राथमिकता रहेगी कि इस कामों के साथ साथ में हम यहाँ पे नई परियोजनाएं लाएं, ताकि हम यहाँ पे शिक्षा और रोज़गार और स्वास्थ्य संबंधी जो भी समस्याएं हैं उसका निदान कर सकें।
चलिए देखिए, ये हमारे साथ बातचीत कर रहे थे लोजपा रामविलास के प्रत्याशी हैं जमुई लोकसभा से अरुण भारती जी। तमाम सवालों का जवाब दिया, तमाम खबरों के साथ बने रहे Raftaar Media से शैलेंद्र कुमार की।